Season three episode four start होता है और जेसी हमें एक गैस स्टेशन पर दिखा है। वो वहाँ की जो शॉप होती है वह शॉपिंग करता है और जब वो कैश काउंटर पर आता है तो वॉलेट में देखता है तो उसके पास उतने पैसे नहीं होते। तो जो काउंटर पे होती है वो उसे बोलती है कि यही एक एटीएम मशीन है, तो तुम डायरेक्टली एटीएम मशीन से भी पैसे निकाल सकते हो। तो जेसी बोलता है कि मेरे पास एटीएम नहीं है। वो बोलती है कि तुम मुझे कुछ आईडी दिखाकर एक चेक भी लिख सकती हो, वो भी चलेगा। पर उसके पास वो भी नहीं होता। वो उसे बोलता है कि क्या मैं फिर से आकर तुम्हें पैसे दे जाऊँ तो ये पॉसिबल होगा? पर वो बोलती है कि मेरे फादर बहुत ही स्ट्रिक्ट है और मैं ये नहीं कर सकती। जेसी फिर उसे कुछ मेथ देता है और बोलता है कि क्या इससे काम हो सकता है। वो हेसिटेट करती है। वो बोलती है कि मैंने ये कभी ट्राई नहीं किया और ये एडिक्टेड भी हो सकता है। तो जेसी बोलता है कि ये सिर्फ डर बनाने के लिए है, ये तुम्हें कुछ एडिक्टेड वगैरह नहीं हो सकता। तभी वहाँ एक पुलिस ऑफिसर आ जाता है। जेसी उससे नहीं डरता और उसके सामने ही वो उसे वो मेथ दे रहा होता है। जब वो पुलिस ऑफिसर जेसी के पीछे ही खड़ा होता है तब वो लड़की छुपकर वो ले लेती है और जेसी वहाँ से चला जाता है। नेक्स्ट सीन में हमें माइक और सोल दिखाए गए हैं। माइक ने वॉल्टर के घर में बग्स लगाए हुए होते हैं और जो कन्वर्सेशन चलती है वॉल्टर के घर में वो सब रिकॉर्ड हो रही होती है। तो जब वॉल्टर और Skyler की फ़ाइट होती है तो वो भी वो रिकॉर्ड हो जाती है। यह फ़ाइट जब Skyler टेड के साथ सोती है उस पर हो, हो रही होती है, तो वो दोनों सुन रहे होते हैं और सॉल ये एंजॉय कर रहा होता है। सॉल माइक से पूछता है कि इससे कोई प्रॉब्लम हो सकती है क्या, तो माइक उसे जवाब नहीं देता और टेप सुनने के लिए बोलता है। टेप के लास्ट में हमें पता चलता है कि वॉल्टर टेड के यहाँ जाकर टेड को धमकाने वाला है, तो ये एक प्रॉब्लम हो सकती है, तो ये हमें पता चलता है। वॉल्टर नेक्स्ट दिन टेड के ऑफिस में जाता है। उसकी सेक्रेटरी को वो पूछता है कि टेड कहाँ है। उसकी सेक्रेटरी बताती है कि टेड अब मीटिंग्स में है और उसे आने के लिए देर हो सकती है। वॉल्टर बोलता है कि मेरे पास बहुत ही टाइम है। वॉल्टर वही बैठता है पर तब वो टेड का ऑफिस देख लेता है। वॉल्टर को टेड ऑफिस में दिख जाता है। वॉल्टर उसे दरवाज़ा खोलने के लिए बोलता है पर टेड दरवाज़ा नहीं खोलता। तो वॉल्टर एक बड़ा सा प्लांट लेता है और उस प्लांट को वो टकराने वाला होता है उसके ऑफिस के विंडो से, और वहाँ सिक्योरिटी आ जाती है और वो वॉल्टर को बाहर निकालती है। वॉल्टर जब बाहर निकालता है तो माइक वॉल्टर को अपने गाड़ी में बैठा कर सॉल के पास लेके आता है। सॉल वॉल्टर को बताता है तुम्हें ऐसा बिहेव नहीं करना चाहिए, अगर तुम ऐसा कुछ करोगे तो तुम ट्रबल में आ सकते हो। सॉल फिर उसको Gus के डील के बारे में पूछता है। वो उसे बताता है कि तुम्हारी जो भी एनर्जी है तुम्हें एक जगह फोकस करनी चाहिए, ये बहुत ही अच्छी डील है और तुम्हें ये ले लेनी चाहिए। ये सॉल सब बोल रहा होता है पर तभी वॉल्टर को पता चल जाता है कि उसके हाउस में रिकॉर्डिंग हो रही है तो वो सॉल को मारने लगता है। वॉल्टर माइक को बोलता है कि जो भी तुम मेरे हाउस में रखे हो वो सब निकाल लो। फिर नेक्स्ट सीन में माइक उसके घर में से सब चीज़ें निकाल लेता है। वॉल्टर उसे बताता है कि सब चीज़ें निकाल लो, मुझे एक भी चीज़ नहीं दिखनी चाहिए। माइक उसे बोलता है ये एट हंड्रेड डॉलर की ये सब चीज़ें होती है, मैं इसे तुम्हारे घर पर नहीं छोड़ सकता, तुम इतने भी इंटरेस्टिंग नहीं हो। माइक उसे बोलकर जाता है कि कभी-कभी तुम पर कोई नज़र रखे ये अच्छा होता है। माइक ने ही उसे उस दिन मरने से बचाया हुआ होता है, इसलिए वो ये बोलकर चला जाता है। वॉल्टर अपने जब स्कूल जाता है तो वो लेक्चर नहीं लेता, वही वो बैठा हुआ होता है। तो एक लड़की जाकर कंप्लेंट करके आती है और फिर प्रिंसिपल वहाँ आ जाती है। वो वॉल्टर को बोलती है कि तुम बहुत सारी चीज़ों से गुजर रहे हो, पर इससे तुम्हारे काम में फ़र्क पड़ रहा है, तुम्हें अब ज़रा इस सिचुएशन को हैंडल कर लेना चाहिए। वॉल्टर उसका कुछ भी नहीं सुन रहा होता। वॉल्टर को लगता है कि ये मुझ पर लाइन मार रही है और फिर वॉल्टर उसे किस करने की कोशिश करता है। वॉल्टर को वो फायर कर देती है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है मरी और हैंक। हैंक एयरपोर्ट पर होता है और वो जाने वाला होता है एल पैसो को। मरी उसे बोलती है कि तुम्हें नहीं जाना चाहिए, तो हैंक बोलता है कि तुम्हें ही डीसी मूव होना है, अगर मैं ऐसा अच्छा जॉब करता रहूँ तो कभी ना कभी हम वहाँ पहुँच जाएंगे। पिछली बार हैंक को जो तकलीफ़ हुई होती है उसके बारे में भी मरी उसे बोलती है, पर हैंक उसका नहीं सुनता। जब वो एयरपोर्ट पर ही होता है तभी उसको कॉल आ जाता है। वो लोकल पुलिस डिपार्टमेंट का होता है। उन्होंने एक आदमी को पकड़ा हुआ होता है जिस पर blue meth उसके पास होता है। तो हैंक उस सस्पेक्ट को मिलने डायरेक्टली वहाँ से चला जाता है। वॉल्टर जब अपना पूरा सामान लेकर अपने के स्कूल से अपने स्कूल से बाहर निकलता है तब जेसी वहाँ होता है। जेसी उसे गाड़ी में बैठने के लिए बोलता है। वो एक दूसरे का हाल पूछते हैं और फिर जेसी उसको अपना कुक किया हुआ मैथ दिखाता है। वो बोलता है कि मैं इस चीज़ में ही मास्टर हूँ और मुझे यही करना चाहिए। वॉल्टर उसे बोलता है कि ये सब मेरा फॉर्मूला है, तुम ये मेरा फॉर्मूला नहीं यूज़ कर सकते। वॉल्टर उसे बोलता है कि ये क्लाउडी है और जैसी क्वालिटी होनी चाहिए वैसी क्वालिटी भी ये नहीं है, मैं तुम्हें इस तरह से ये सेल नहीं करने दे सकता। जैसे उसे बोलता है कि ये तुम्हारा भी प्रोडक्ट ही है, मैं मानता हूँ, तो मैं तुम्हें भी तुम्हारा कट दे देने वाला था। जैसे उससे Gus के बारे में पूछता है और उसका कांटेक्ट वो मांगता है। उनमें झगड़ा हो जाता है और जेसी वहाँ से चला जाता है। Skyler के ऑफिस में उससे कोई भी बात नहीं कर रहा होता। सुबह जो वॉल्टर उसके ऑफिस में इंसिडेंट करता है उसके बाद Skyler से उससे कोई भी बात नहीं कर रहा होता। Skyler टेड के साथ बेड में होती है और थोड़ी देर बाद वहाँ से जा रही होती है। तो Skyler टेड को बोलती है कि मेरा जाने का थोड़ा भी मन नहीं कर रहा। तो टेड उसे बोलता है कि यहाँ रुक जाओ, पर उसे घर जाना होता है। Skyler उसे ये भी बताती है कि ऑफिस में मुझसे कोई भी बात नहीं कर रहा, उन्हें सबको लग रहा है कि मैं प्रमोशन के लिए तुम्हारे साथ सो रही हूँ। टेड उसे बताता है कि अब मैं सबको फायर कर दूंगा। वो दोनों हंसते हैं और टेड उसे बोलता है कि तुम्हें अब यही रहना चाहिए। टेड अब उसके रिलेशनशिप को नेक्स्ट लेवल पे ले जाने के लिए कमिटेड होता है। Hank हमें दिखाया गया है उस आदमी से बात करते हुए जिसके पास blue meth दिखाई देता है। वो उसे बताता है कि एक गाय सैंपल दे रहा था और मैंने उससे वो सैंपल ले लिया। Hank जब उससे नाम पूछता है तो उसे दो अलग-अलग नाम बताता है, पर वो उसे बोलता है कि जिसने मुझे ये मेथ दिया उसका नाम एम से तो स्टार्ट होता ही है। Hank फिर उसके पार्टनर को बोलता है कि अब हमें सिर्फ एम नाम से जो हमारे सस्पेक्ट है उसकी लिस्ट बनानी है और हमें कुछ दरवाजे खट खटखटाने होंगे और हमें वो आदमी मिल जाएगा। तो उसका फ्रेंड उसे बोलता है कि ये सब तुम क्यों कर रहे हो, ये Heisenberg जिसको तुम ढूंढ रहे हो ये एग्जिस्ट भी करता है या नहीं ये तुम्हें नहीं पता। उसका फ्रेंड उसे बोलता है कि तुम्हें अल्बासो चला जाना चाहिए, अगर तुम वहाँ नहीं गए तो तुम बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी लूज़ कर दोगे। Hank उस पर चिढ़ जाता है और उसे बोलता है कि तुम्हें मेरे काम में टांग अड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। जेसी फिर सॉल के पास जाता है और अपना प्रोडक्ट उसे दिखाता है। वो सॉल को बोलता है कि तुम्हें मीटिंग फिक्स करानी चाहिए मेरी और Gus की। फिर Gus और माइक की मीटिंग दिखाई गई है। माइक वॉल्टर के जो रिपोर्ट्स होते हैं, मेडिकल रिपोर्ट्स, वो Gus को दिखा रहा होता है। माइक उसे बोलता है कि अब वॉल्टर ज़रा अच्छे टाइम के लिए जीने वाला है। माइक उसे ये भी बताता है कि जेसी अब अच्छे से कुक करने लग गया है और वॉल्टर और जेसी में अब फाइट हो चुकी है और वो एक दूसरे के साथ अब काम नहीं कर रहे हैं। जेसी डील के लिए पूछ रहा है, ये भी माइक Gus को बोलता है। Gus इंटरेस्टेड होता है और बोलता है कि ये डील तुम कर लो। Hank सब जगह जाकर एम नेम से जो सस्पेक्ट होते हैं उनकी पूछताछ पूछताछ कर रहा होता है। इसमें बहुत ही टाइम चला जाता है और Hank को उसके बॉस का कॉल आता है। वो बोलता है कि आज ही तुम्हें चले जाना चाहिए एल पासो, वरना तुम बहुत ही ट्रबल में हो सकते हो, तुम्हारा जो प्रमोशन है वो भी चला जा सकता है। Hank फिर वही गैस स्टेशन पर पहुंच जाता है जिस गैस स्टेशन पर जेसी ने उस लड़की को मेथ दिया हुआ होता है। वो उस लड़की को पूछता है कि तुम्हारे बॉयफ्रेंड के पास से मुझे ये मेथ मिला है। वो लड़की वो मेथ देखकर घबरा जाती है। वो उसे बोलता है कि तुम ये डिनाई कर सकती हो पर तुम एक अच्छी लायर नहीं हो।
वो लड़की से फिर पूछताछ कर कर वो लड़की उसे बता देती है। वो लड़की बोलती है कि उसके पास एक आरवी थी, ब्राउनिश वाइट कलर की उसके पास वो आरवी थी। वो वाइट था और उसके आईज भी बहुत ही ब्लू थे। वो वही रोने लग जाती है। Hank फिर वह एक सीसीटीवी कैमरा देखता है और उसे बोलता है कि प्लीज़ मुझे बताओ कि ये सीसीटीवी कैमरा काम कर रहा है, पर वो काम नहीं कर रहा होता। जब वो गाड़ी में आकर बैठता है तो वो नोटिस करता है एटीएम। एटीएम में कैमरे छुपे हुए होते हैं तो वो एटीएम की फुटेज वहाँ से उसे मिल जाती है। नेक्स्ट दिन ब्रेकफास्ट पर वॉल्टर अपने फैमिली को बताता है कि अब वो स्कूल में नहीं जाने वाला, उसने एक सेबेटिकल ली है और वो थोड़े हफ्ते घर पर ही रहने वाला है। वॉल्टर जूनियर फिर वॉल्टर को बोलता है कि आप मुझे अब स्कूल भी ले जा सकते हैं और मेरी सिस्टर को भी देख सकते हैं दिन भर। जैसी से फिर एक लड़का वो मैथ लेने आता है और उसको पैसे देकर चला जाता है। जेसी उस पर चिल्लाता है क्योंकि उस बैग में आधे ही पैसे होते हैं, आधे पैसे वॉल्टर को जाने वाले होते हैं। Hank फिर अपने बॉस के साथ बैठा हुआ होता है। उसका बॉस बोलता है कि क्यों तुम अब जा नहीं रहे हो? तो Hank बोलता है कि मुझे उस केस में एक बहुत अच्छी लीड मिली है, मैं एक Heisenberg को अब ढूंढने ही वाला हूँ। वो आरवी के बारे में बताता है, उसको जो फुटेज मिलती है उसके स्क्रीनशॉट भी वो अपने बॉस को दिखाता है। उसके बॉस उसे बताते हैं कि अब तुम्हें चले जाना चाहिए, ये जो केस है ये तुम किसी और को सौंप सकते हो। Hank फिर नहीं मानता और उसके बॉस उसे फाइनल पूछते हैं कि क्या तुम वहाँ जाने वाले हो या नहीं, तो Hank ना बोल देता है। वॉल्टर के जो पैसे होते हैं उसे वो लड़का आकर सिग्नल पे ही दे देता है और वहाँ से वो चला जाता है। यही ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है।